हेलो एवरीवन, नमस्कार आप सभी को। फ्रेंड्स, एक बहुत ही इम्पोर्टेंट सूचना उन सभी ऑफिशियल्स के लिए जिनका transfer rule 38 transfer system online होने से पहले ही अप्रूव हो चुका था, बट अभी तक उनको रिलीविंग नहीं मिली है उनके रेस्पेक्टिव डिवीज़न या फिर यूनिट से। ये आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले अगर चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। साथ ही साथ साइड में बने हुए घंटी के निशान को भी दबा लें, जिससे आने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके और आपको आपके लिए सभी ज़रूरी सूचनाएं समय रहते मिल सके। ओके फ्रेंड्स, चलिए फिर बात करते हैं कि आखिर डायरेक्टरेट दिल्ली डाक भवन के द्वारा इस सर्कुलर में क्या बात कही गई है और इससे क्या-क्या फ़ायदा होने वाला है। हालांकि नुकसान तो कुछ नहीं है, फ़ायदा ही है। चलिए बात करते हैं। फ्रेंड्स, हम फर्स्ट पैरा की बात करें, ये फर्स्ट पैरा है, इसमें साफ-साफ बोला गया है कि जिन एम्प्लॉयज़ का transfer rule 38 transfer system online होने से पहले अप्रूव हो चुका है, लेकिन अभी तक उनको उनके रेस्पेक्टिव डिवीज़न या फिर यूनिट द्वारा रिलीव नहीं किया गया है। ये बात डायरेक्टरेट दिल्ली डाक भवन के नोटिस में आई है और इसके रिगार्डिंग उन्होंने क्लैरिफिकेशन दिया है और साथ ही साथ ऑर्डर दिया है कि उन एम्प्लॉयज़ को अब ट्रांसफ़र दे देना है। कोई भी डिविजनल हेड या फिर यूनिट हेड उनको रिलीव करने से नहीं रोकेंगे और हर हाल में उनको रिलीव करना होगा। चलिए फ्रेंड्स, अब इसका रीज़न जानते हैं कि आखिर ऐसा कर क्यों रहे हैं, ये जान लेते हैं। तो सेकंड पैरा में फ्रेंड्स साफ-साफ बोला गया है कि वो सभी वैकेंसीज मीन्स कि वो सभी रिक्त पद जिनके लिए इन ऑफिशियल्स को ऑफलाइन मोड में ट्रांसफ़र अलॉट किया गया था। ऑफलाइन मोड समझना फ्रेंड्स, जो कि online होने से पहले ऑफलाइन होता था, तो इनको ट्रांसफ़र उसमें अलॉट हो गया था। उन सभी वैकेंसीज को फ्यूचर में rule 38 transfer cycle के लिए दोबारा से प्रयोग नहीं किया जा सकता है, क्योंकि ऐसा करने से दो नुकसान होंगे। पहला ये होगा कि अगर समझो किसी ऑफिशियल जिनको ऑफलाइन ट्रांसफ़र ऑलरेडी अप्रूव हो रखा था उनको रिलीव नहीं किया जाता है, तो वो क्या करेंगे, वो दोबारा rule 38 online form fill करेंगे online पोर्टल के थ्रू। तो उनको ऑलरेडी एक सीट अलॉट हो रखी है और वहीं पर online सिस्टम के थ्रू भी उनको इन फ्यूचर कभी ना कभी दूसरी सीट भी अलॉट कर दी जाएगी, क्योंकि online पोर्टल के पास जो ऑलरेडी ऑफलाइन ट्रांसफ़र हो चुके हैं उनकी कोई जानकारी नहीं है। इस हिसाब से एक ऑफिशियल के लिए दो रिक्त पद मीन्स दो वैकेंसी अलॉट हो जाएंगी, जिससे कि ऑल ओवर इंडिया सभी सर्कल्स की जो वैकेंसी पोजीशंस हैं उन पर फ़र्क पड़ेगा, वो गड़बड़ा जाएंगी, वैकेंसी जो है कम हो जाएंगी। ठीक है फ्रेंड्स, दूसरा कारण ये है कि मान लीजिए जिन ऑफिशियल्स को पहले ही ट्रांसफ़र अलॉट हो रखा है और अगर अब online सिस्टम हो जाने के बाद से जिन ऑफिशियल्स का ट्रांसफ़र हुआ है उनसे पहले उनको रिलीव नहीं किया गया, तो जो ऑलरेडी सीनियर्स हैं जिनको ऑलरेडी ट्रांसफ़र अप्रूव हो चुका था, वो नए डिवीज़न या फिर नए यूनिट के लिए जूनियर मोस्ट हो जाएंगे और जिससे कि ऑफिशियल्स की जो सीनियरिटी है वो इफ़ेक्ट हो जाएगी, सीनियरिटी पर प्रभाव पड़ेगा। इसलिए फ्रेंड्स इन दो पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए कि एक ही ऑफिशियल को दो रिक्त पदों पर ट्रांसफ़र अलॉट ना हो और साथ ही साथ ऑफिशियल्स की सीनियरिटी ख़राब ना हो, सीनियरिटी उनकी बनी रहे, इसको मद्देनज़र रखते हुए यह सर्कुलर जारी किया गया है। और इसमें साथ ही साथ थर्ड पैरा की बात करें तो इसके थर्ड पैरा में बताया गया है डायरेक्टरेट द्वारा सभी सर्कल्स को यह ऑर्डर दिया गया है कि ऐसे सभी ऑफिशियल्स को जल्द से जल्द 30 अक्टूबर 2022 इसकी फ्रेंड्स डेडलाइन डेट दी गई है कि 30 अक्टूबर 2022 से पहले पहले हर हाल में इनको रिलीव कर देना है। तो फ्रेंड्स ये था सर्कुलर। I hope आपको जानकारी पसंद आई होगी। सभी सर्कुलर्स जिनसे रिलेटेड वीडियोस हम बनाते हैं वो आपको पीडीएफ फॉर्मेट में हमारे टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड कराए जाते हैं। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने के लिए फ्रेंड्स आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया गया है टेलीग्राम ज्वाइन का, उसमें Telegram link पर क्लिक कर ज्वाइन पर क्लिक कर सकते हैं, जिससे कि आप हमारे टेली टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन हो जाएंगे और वहां पर जो अपडेट की गई हुई पीडीएफ्स हैं सभी सर्कुलर की वो आप अच्छे से देख पाएंगे। ऐसे ही फ्रेंड्स डाक विभाग कर्मचारियों से जुड़ी लेटेस्ट खबरों के लिए चैनल सब्सक्राइब जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर भी करें। Thank you so much friends, have a nice day.